हेलो डियर लर्नर्स, मेरा नाम sanjeev kumar singhal है और मैं unacademy के indore के ऑफलाइन सेंटर में मैथमेटिक्स लर्नर्स को पढ़ाते हैं। हम लोगों ने IIT JEE 2023 एंड 24 के एस्पिरेंट्स को टारगेट करते हुए हम लोगों ने एक rank refiner series स्टार्ट कर रखी है जो आपकी IIT JEE preparation को और सॉलिड करेगी। तो jee 2023 के जो एस्पिरेंट्स हैं उनके लिए समय बहुत कम रह गया है। तो हम लोगों <clears throat> rank refiner series में क्या कर रहे हैं, कोई एक चैप्टर लेते हैं और उसका कोई एक कॉन्सेप्ट लेते हैं जो बहुत ही अच्छा रहता है, इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट होता है IIT JEE main और एडवांस के रेस्पेक्ट में, और उससे रिलेटेड हम लोग दो क्वेश्चंस करते हैं, एक नहीं दो। दो इसलिए कि पहला क्वेश्चंस हम लोग देते हैं तो आपको कॉन्सेप्ट सिखाने के लिए, और दूसरा क्वेश्चन उसी कॉन्सेप्ट को और अच्छा बेहतर करने के लिए, प्रैक्टिस करने के लिए देते हैं और उसको वहीं डिस्कस भी करते हैं। तो आपका क्या काम करना है, वीडियो क्वेश्चन देखने के बाद वीडियो को पॉज करना है और ट्राई करना है। अगर हो जाता है तो वेरी गुड, नहीं होता है तो उस क्वेश्चन को सीखना है क्या कॉन्सेप्ट है, और फिर दूसरे क्वेश्चन को बेहतर तरीके से ट्राई करना है। और एक अनाउंसमेंट भी करना है IIT JEE के लिए, नेक्स्ट सेशन के लिए, 2024 सेशन के लिए 4 अप्रैल से IIT JEE के 11th की क्लासेस या 11th के बैचेस जो कि हम ग्रोथ के नाम से जानते हैं स्टार्ट होने वाले हैं, और एक्सेल के बैचेस <clears throat> जो कि 12th के नाम से जाने जाते हैं, मतलब 12th मतलब एक्सेल बैचेस जो फोर्थ ऑफ अप्रैल से स्टार्ट होने वाले हैं। और अभी हम लोगों का एक बैच अभी स्टार्ट हुआ है अर्ली एक्सेल, मतलब पहले हम लोगों ने स्टार्ट किया है, 1 मार्च से स्टार्ट किया है। तो आप भी unacademy के indore के ऑफलाइन सेंटर में आईआईटी की क्लासेस, नीट की क्लासेस, फाउंडेशन की क्लासेस ज्वाइन करना चाहते हैं तो यहाँ आकर आप काउंसलिंग करें और <clears throat> कोर्सेज को समझें और एडमिशन लें। चलिए हम लोग अपना रैंक रिफाइनर का 9th पार्ट स्टार्ट करते हैं। जिन स्टूडेंट्स ने अभी तक कोई भी पार्ट नहीं देखा या कुछ पार्ट देखे तो सारे पार्ट्स को आप देखें। पार्ट 1 टू 8, पार्ट 1 टू 8 में एटी, 16 क्वेश्चंस हो चुके हैं, पार्ट 9 में सेवनटीन्थ और एटीन्थ क्वेश्चंस हम लोग करेंगे। चलिए सेवनटीन्थ क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। चलिए आप लोगों को क्या करना है, इस क्वेश्चन को पढ़ना है। 4 से 5 मिनट का आपका टाइम है, वीडियो को पॉज करना है और ट्राई करना है, ठीक है। चलिए हम लोग तो क्वेश्चन देखें, स्टार्ट करते हैं। यहां पर दिया है 1 माइनस टेन स्क्वायर, इसको हम लोग एक मिनट के लिए क्या मान लेते हैं, थीटा।
थीटा को हमने ये ले लिया टू के पाई अपॉन टू की पावर हंड्रेड प्लस वन। इस तरह के प्रॉब्लम में सबसे पहले हम लोग प्रोडक्ट वाले क्वेश्चन है, मतलब लगातार प्रोडक्ट में है, तो हम लोग इस तरह के प्रॉब्लम्स में जो फॉर्मूला है उसको अप्लाई करने की क्वेश्चन कोशिश करते हैं। जैसे one minus tan square theta, हमारे पास क्या लिखा है, one minus tan square theta. तो हम क्या सोचेंगे, ऐसा कोई Trigonometry का फॉर्मूला जिसमें one minus tan square theta आता हो, तो हमारे दिमाग में क्या आएगा, कॉस टू थीटा होता है one minus tan square theta upon one plus tan square theta. तो <clears throat> टू की पावर नाइनटी नाइन हम लोग लास्ट में लिख लेंगे। तो one minus tan square theta की जगह हम लोग क्या लिख सकते हैं, cos two theta into one plus tan square theta लिख सकते हैं बच्चा। ये टू की पावर नाइनटी नाइन हम लोग लास्ट में मल्टीप्लाई कर देंगे, लास्ट में नीचे <clears throat> मल्टीप्लाई कर देंगे। अब one plus tan square theta क्या होगा, सेक स्क्वायर थीटा, और सेक स्क्वायर थीटा क्या होता है, one upon cos square theta. तो इसको हम लोग क्या लिखेंगे, cos two theta upon cos theta into cos theta. ठीक है। तो अब इस तरह के क्वेश्चंस में हम लोगों का थॉट क्या है, यहाँ पे पहला थॉट क्या था, Trigonometry का फॉर्मूला हम सोचते हैं कौन सा ऐसा फॉर्मूला है जो इसमें यूज किया जा सकता है। अब दूसरे में क्या होता है, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर हर हाल में आता है। इस तरह के क्वेश्चन में न्यूमरेटर भी रहेगा, डिनोमिनेटर भी रहेगा, और वो आगे पीछे क्या होते हैं, कैंसिल होते हैं। कैंसिल होने की पॉसिबिलिटी कब होती है, जैसे ये टू थीटा है, तो यहां पर हम लोग टू थीटा कुछ लाए क्योंकि कॉस थीटा भी है, कॉस थीटा का आर्ग्यूमेंट क्या है, ये टू की पावर वन है और यहाँ टू की पावर जीरो है। मतलब जो आर्ग्यूमेंट होते हैं ना एक दूसरे के मल्टीपल होते हैं, जैसे टू की पावर जीरो है, टू की पावर वन, ये तो सेट हो गया, लेकिन यहां पर कॉस थीटा है तो हम एक मिनट के लिए सोचते हैं इसमें अगर हम टू साइन थीटा मल्टीप्लाई करें, क्यों, क्योंकि कॉस टू थीटा है ये, तो टू साइन थीटा मल्टीप्लाई करेंगे तो यहां पे टू साइन थीटा क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे, तो cos theta upon sine theta क्या हो जाएगा, कॉस थीटा, हम लोगों ने कॉस थीटा यहां मल्टीप्लाई करा है और यहाँ पे टू साइन थीटा, तो ये two sine theta cos theta मिलकर क्या हो गया, साइन टू थीटा, तो प्रोडक्ट में कॉस टू थीटा हो गया और ये पूरा मिलकर क्या हो गया, साइन टू थीटा, समझिएगा। और ये cos theta upon sine theta क्या हो गया, cos theta upon sine theta, और नीचे क्या रह गया हमारा टू। तो ये इफेक्टिवली हम लोग देखें तो ये हो गया cot two theta upon cot theta और नीचे टू। यही हम लोग चाहते थे, इस तरह का कोई एक्सप्रेशन बने जो ट्रिग्नोमेट्रिक फॉर्मूला, जैसे कॉट है तो नीचे भी कॉट है, तभी तो आप कैंसिल कर पाएंगे। तो अब यहां पर हम लोग के की अब कॉट टू थीटा, तो one by two into cot two theta, कॉट टू थीटा, ये थीटा था तो इसको क्या लिखेंगे, टू की power k plus one into pi upon two की power hundred plus one upon cot two की power k pi upon two की पावर हंड्रेड प्लस वन और k is equal to one से लेकर हंड्रेड। अब हम k की वैल्यू वन डालेंगे तो इसमें k मैनिपुलेट करेंगे और वन बाई टू आएगा, ठीक है। तो यहां पर हम लोगों ने देखा ये टू साइन थीटा, सॉरी ये टू साइन थीटा हमारा cos theta upon sine theta cot theta हो गया, ये टू ऊपर जाएगा, सॉरी ये ऊपर जाएगा और ये ऊपर जाएगा ये इधर, ठीक है। तो अब टू हमारा वन से लेकर हंड्रेड बार है तो टू की पावर क्या आ जाएगा, हंड्रेड। तो पहली बात तो हम लोग ये लिख लेते हैं टू की पावर हंड्रेड। अब k की वैल्यू वन पुट करोगे तो क्या हो जाएगा, कॉट टू की पावर k को वन डालेंगे तो टू की पावर टू पाई अपॉन टू की power hundred plus one upon cot two की टू पाई अपॉन टू की power hundred plus one, am I right. अब k की वैल्यू टू रखेंगे तो यहां हो जाएगा cot two cube pi upon two की power hundred plus one upon cot two square pi upon two की पावर हंड्रेड प्लस वन, ठीक है। आपने ध्यान से देखा ये एलिमेंट और ये एलिमेंट क्या हो जाएगा, कट जाएगा। तो इस तरीके से लास्ट में अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये हो जाएगा कॉट टू की पावर k को हंड्रेड रखेंगे तो हंड्रेड वन पाई अपॉन टू की power hundred plus one upon cot two की पावर हंड्रेड पाई अपॉन टू की पावर हंड्रेड प्लस वन। तो इस तरीके से ये वर्किंग हुई। तो अगर आप ध्यान से देखें तो ये चीज कैंसिल होगी, इस तरह से कैंसिल होगी और ये कैंसिल होगा। तो इफेक्टिवली ये क्या बचेगा एक्सप्रेशन, टू की पावर हंड्रेड। हम लोग को मालूम है क्वेश्चन में हमें लास्ट में टू की पावर नाइनटी नाइन से नीचे की तरफ मल्टीप्लाई करेंगे, तो अब हम लोग वो काम कर लेते हैं, ठीक है। तो ये क्या बचा हमारा नीचे, वहां पर क्या बचा, कॉट टू की पावर हंड्रेड वन पाई अपॉन टू की पावर हंड्रेड प्लस वन, और नीचे ये बचा कॉट टू की पावर वन पाई अपॉन टू की पावर हंड्रेड प्लस वन। अब ये ध्यान से देखिए, इनको हमें समझना है। तो सबसे पहले अगर आप ध्यान से देखेंगे इसमें आर्ग्यूमेंट आप देखो, अगर हम यहां पर टू, टू पाई कॉमन लें, पाई अगर हम कॉमन लें, टू पाई कॉमन लें तो अंदर क्या बचेगा, पहले इसको फोकस करें, इसको और इसको। तो यहां पर हमारे पास क्या लिखा है, टू की पावर हंड्रेड वन पाई अपॉन टू की पावर हंड्रेड प्लस वन और टू पाई अपॉन टू की पावर हंड्रेड प्लस वन। इसको अगर आप जोड़ोगे तो ध्यान से देखिए, अगर हम टू पाई कॉमन ले लें तो ये बचेगा टू की पावर हंड्रेड और इधर बचेगा वन और इधर टू की पावर हंड्रेड प्लस वन, तो ये कैंसिल होकर टू पाई। मतलब क्या है, ये अगर हमारा अल्फा है और ये बीटा है तो अल्फा प्लस बीटा कितना आ रहा है, टू पाई।
तो अल्फा की जगह हम क्या लिख सकते हैं, टू पाई माइनस बीटा, तो टू की पावर हंड्रेड अपॉन टू की पावर नाइनटी नाइन टू हो जाएगा। कॉट अल्फा को क्या लिख सकते हैं, टू पाई माइनस बीटा और नीचे कॉट बीटा, तो cot two pi minus beta क्या होता है, माइनस कॉट बीटा, तो ओवरऑल क्या आ गया, माइनस टू। और लेकिन हमें मॉडुलस दिया हुआ है तो इस तरह से मॉडुलस आंसर क्या आ गया, फाइनल टू। तो इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर क्या हो गया बेटा, टू। तो ये क्वेश्चन में हमें, हमें ध्यान रखना है कि कौन सा Trigonometry का फॉर्मूला, कॉन्सेप्ट नंबर वन। दूसरा फॉर्मूला कि हम ऊपर और नीचे एक ही ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन बनाए जिससे कि वो कैंसिल होने की पॉसिबिलिटी जनरेट हो। और लास्ट में इस तरह की कुछ चीजें होंगी, रिडक्शन फॉर्मूला लगेगा। अल्फा प्लस बीटा हो सकता है पाई हो, अल्फा प्लस बीटा हो सकता है टू पाई हो। तो ये क्वेश्चन, ये कॉन्सेप्ट समझ में आया, वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, किसी भी exam में आपका पूछा जा सकता है, भले ही वो इंटरनल exam हो, भले ही वो jee mains का exam हो या एडवांस का। चलिए अब आगे देखते हैं। अब ये है हमारा क्वेश्चन एक और, तो इसमें भी हम लोग देखें वन प्लस टू कॉस, हम लोग इस पूरे को क्या ले लेते हैं, थीटा ले लेते हैं, कॉस टू थीटा। अब यहां पर दिमाग में क्या आ रहा है, यहां पर दिमाग में आ रहा है कि ये बस ओनली न्यूमरेटर में है, तो इस तरह के क्वेश्चन में हमें न्यूमरेटर में तो है ही, डिनोमिनेटर में अपनी तरफ से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा जिससे कुछ एक पैटर्न बने। तो यहां पर हम लोग का k इक्वल टू वन से लेकर k इक्वल टू हंड्रेड है, तो one plus two cos two theta को क्या लिख सकते हैं, one minus two sine square theta. तो ये हो गया two plus one three minus four sine square theta. और हम लोग जानते हैं जब भी थ्री और फोर का कॉम्बिनेशन है और माइनस है तो हमें क्या क्लिक करता है बेटा, sine three theta is equal to three sine theta minus four sine cube theta. और हमारे पास न्यूमरेटर में थ्री साइन थीटा की कमी है, तो व्हाट डज इट मीन, अब हमें डिनोमिनेटर में भी और न्यूमरेटर में साइन थीटा को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा जिससे कि ऊपर sine three theta upon sine theta हो गया। ठीक है, तो अब ये पूरा फॉर्मेट लिख सकते हैं हम लोग के वन से लेकर के इक्वल टू हंड्रेड sine three theta. Theta क्या है हमारा, पाई इंटू थ्री की पावर के अपॉन और नीचे साइन थीटा थ्री की पावर के पाई अपॉन थ्री की power hundred plus one. Similar type का ही क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन करने के बाद आपको दूसरा हंड्रेड परसेंट होना चाहिए। वीडियो को पॉज करके आपको ट्राई करना है तभी बेहतर रिजल्ट आएगा। तो चलिए अब के को हम लोग क्या लिखेंगे, वन, तो ये साइन थ्री के को वन रखेंगे, three square pi upon three की power hundred plus one upon sine three pi upon three की पावर हंड्रेड प्लस वन। फिर अगला लिखेंगे sine three cube pi upon three की power hundred plus one upon sine three square pi upon three की पावर हंड्रेड प्लस वन। इस तरह से मल्टीप्लाई करेंगे तो लास्ट में साइन थ्री की पावर के को हंड्रेड रखोगे तो hundred one pi upon three की power hundred plus one upon sine three की पावर हंड्रेड पाई अपॉन थ्री की पावर हंड्रेड प्लस वन। कैंसिल हो गए और ये कैंसिल, तो ओवरऑल क्या बचा हमारा, साइन थ्री की power hundred one pi upon three की power hundred plus one upon sine sine three pi upon three की पावर हंड्रेड प्लस वन।
फिर से वही लॉजिक, इसका और इसका सम देखते हैं। तो थ्री पाई अगर हम कॉमन लें तो अंदर बचेगा थ्री की पावर हंड्रेड प्लस वन, और इधर क्या बचेगा, थ्री पाई हमने कॉमन ही ले लिया इधर भी, और इधर बचेगा थ्री पाई कॉमन लेंगे, ठीक है। कॉमन लेने पर क्या बनेगा, थ्री पाई कॉमन लिया तो थ्री की पावर हंड्रेड, और इधर क्या बचा वन, और इधर थ्री की पावर हंड्रेड प्लस वन, तो ये कैंसिल। तो ये अगर अल्फा है, ये बीटा है, तो हमारा अल्फा प्लस बीटा कितना आ रहा है बेटा, थ्री पाई। तो इसकी जगह हम क्या लिख सकते हैं, sine three pi minus beta upon sine beta. तो sine three pi minus beta होता है साइन बीटा अपॉन और नीचे साइन बीटा, तो ये वन आ गया।
तो इस तरीके से ये क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। बिल्कुल सिमिलर टाइप का लॉजिक था, बस Trigonometry का फॉर्मूला कोई दूसरे तरीके से लग रहा था। आपको ये <clears throat> क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया होगा, दोनों क्वेश्चन से आपने कुछ सीखा होगा। इसी तरह से आप सीखते रहें और आईआईटी jee की जर्नी को आप अच्छे से, आईआईटी jee की जर्नी को आप अच्छे से कंप्लीट करें। चलिए अब <clears throat> अब हम लोग ये कंप्लीट करते हैं और अगले पार्ट में हम लोग कुछ और दूसरे चैप्टर के दो अच्छे क्वेश्चंस लाएंगे जो किसी कॉन्सेप्ट पर बेस होंगे। चलिए इसी के साथ थैंक यू, बाय बाय।